राजस्तान में भारत्य जन्ता पार्टी द्वारा निकाली जा रही परिवरतन यात्रा को लेकर प्रदेश अद्धिक्ष सीपी जोशी शनिवार को उधैप्रू पहुंचे जहाँ सीपी जोशी का कारे करताओं ने स्वागत किया स्वागत की पश्चात आयोजीत पत्रकारवारता में सीपी जोशी ने कहा कि प्रदेश में गहलोज सरकार पर वादा खिलाबी ब्रष्टाचार और महिलाओ पर हो रहे अत्याचार को लेकर प्रदेश की जंता में काफी आक्रोश है और विदानसबा चुनाओं में भाजपा पूरे भहुमत से पुनाँ वापस आएगी परिवर्दन यात्रा में कम संख्या के सवाल पर सीपी जोशी ने बात को नकारते हुए कहा कि लोगों में जबर्दस उच्छा है और जगा जगा परिवर्दन यात्रा का स्वागत किया जा रहा है दोस्तों विदान सबाब में यह यात्रा निकाली जा रही है 2023 में भी बिलेगा और इसका जवाब 2024 में मिलाई रहा है देखिए सरकार पांच वर्ष के लिए बनती है या पांच महाइने के लिए बनती है पिछली बार भी इस परकार का चुनाओं के अंतिन दिनों में 2013 के चुनाओं में ऐसा ही कुछ किया गया था नतीजह आया 21 पर मैं दावे के साथ क्या सकता हूं इस बार 21 भी नहीं होगे जब राजस्तान का मतगर्णा होगी उस दिन आप देखेगा अब तक का सबसे एतियासिक बहुमत भारती जनता पार्टी को इस बार मिलने वाला है उसके पीछे कारण है कि जिस प्रकार से मैं सब जगे जाके आया हूं जनता में कसक है गुसा है कि वादा खिलाफी करने वाली सरकार है दोखा देने वाली सरकार है इस सरकार ने ना नारी की शुरक्षा कर पाई ना किसानों को साथ दे पाई युवाओं के सपनों को इन्हों ने रोंदा है इसलिए ऐसी सरकार को हमेशे हमेशा के लिए विजाई देनी कि मुख्यमंत्री के पार्लियामेंटरी बोर्ड डिसाइड करता है चुनाव के बार तो इस विशे में बार बार चर्चा करना मुझे नहीं लगता इसलिए भारती जन्ता पार्टी के तमाम हमारे वरिष्ट नेता जिनका मारदशन इस यात्रा को और लगातार हम सब लोगों को मिल रहा है बहुत धनिवाद महरत हासिल घर की सजावट या शादी के लिए खरीदना है फरनिचर तो जरूर आईए पूनम फरनिचर सेक्टर पाँच उदापूर for more details contact 9783 262618 and 98281 41898